हरि भक्ति विलास के बारहवें अध्याय में लिखा है, गोविंद स्मरणं नृणाम एकादश्यामुपोषणं प्रायश्चितम् इदं नूनं संसारोततारकारकम्। अर्थात गोविंद का स्मरण और Ekadashi में उपवास, ये दोनों निसंदेह मनुष्य वृंद के पक्ष में प्रायश्चित स्वरूप एवं संसार निस्तारक हैं। हरे कृष्णा। आज आपको सुनाने जा रही हूँ कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली अत्यंत विशेष उत्थान एकादशी व्रत की कथा। इस Ekadashi के अन्य भी कई नाम हैं, जैसे कि प्रबोधिनी Ekadashi और हरिबोधिनी Ekadashi. ये वही दिन है जब भगवान श्री विष्णु क्षीर सागर में अपनी चार मास की योग निद्रा समाप्त करके उठते हैं और इसलिए इस Ekadashi को देवउठनी एकादशी भी कहा जाता है। चार मास तक भगवान श्री हरि योग निद्रा में शयन करते हैं। उस समय विवाह, यज्ञ इत्यादि कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किए जाते और जैसे ही भगवान योग निद्रा से बाहर आते हैं तो उसके पश्चात इन मांगलिक कार्यों का प्रारंभ होता है और इसकी शुरुआत होती है तुलसी विवाह के साथ, यानी सर्वप्रथम भगवान श्री विष्णु के शालिग्राम स्वरूप और तुलसी देवी का विवाह होता है। पद्म पुराण के कार्तिक महात्म्य नामक अध्याय में इस देवउठनी एकादशी से संबंधित अत्यंत सुंदर कथा आती है। एक समय भगवान श्री हरि के मंदिर में एक नन्हा सा मूषक रहता था और मूषक के स्वभाव अनुसार प्रतिदिन भगवान श्री विष्णु को जो दीपक अर्पित किया जाता उसी के बचे हुए घी और बाती को अपना भोजन बनाता और संपूर्ण दिन इधर उधर भागता रहता। अब एक दिन सभी भक्तगण श्री हरि की आरती कर रहे थे, उन्हें दीपदान अर्पित कर रहे थे, मंदिर में घंट बज रहे थे। कुछ समय बाद सभी लोग चले गए। उनके जाने के बाद वो मूषक बाहर आया। उसे अत्यंत भूख लगी हुई थी। भगवान नारायण के समक्ष दीपक तो जल रहा था, लेकिन वो अभी पूरी तरह से बुझा नहीं था। अब क्या करे, भूख इतनी ज़्यादा थी कि मूषक ने उस दिए के ठंडे होने की प्रतीक्षा किए बिना ही उसे खाना शुरू कर दिया और परिणाम क्या हुआ वो तो आप जानते ही हैं। बाती गर्म होने के कारण उसके दांतों में लग गई और अंदर ही अंदर वह जलने लगा। आग की पीड़ा के कारण वह मूषक भगवान श्री हरि के विग्रह समक्ष उछलने लगा और आखिर उसकी मृत्यु हो गई। और ये समय था कार्तिक मास की Ekadashi का। अब देखिए हमारे करुणा सिंधु भगवान की अपार करुणा। मूषक गर्म बाती खाने के कारण अंदर से जल गया था और इस वजह से उछल कूद कर रहा था, लेकिन भगवान ने उसे कार्तिक मास में मूषक द्वारा अर्पित दीपदान और उनके समक्ष किया गया नृत्य कीर्तन समझा और उस मूषक को मुक्ति प्रदान कर दी। अगर अनजाने में किए गए इस कार्य का इतना बड़ा फल मिल सकता है तो ज़रा सोचिए, संकल्प के साथ की गई कार्तिक मास की Ekadashi का व्रत हमारे लिए किस सौभाग्य के द्वार खोल सकता है। इसीलिए युधिष्ठिर महाराज ने एक समय भगवान श्री कृष्ण से पूछा था, हे मधुसूदन, कार्तिक मास में आने वाली अन्य Ekadashi कौन सी है, उसका नाम क्या है और उसका महत्व क्या है? तो भगवान ने प्रेम पूर्वक स्मित के साथ उत्तर दिया, हे राजन, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली Ekadashi को उत्थान एकादशी कहते हैं। इस संबंध में एक समय ब्रह्मा जी और नारद मुनि के मध्य सुंदर वार्तालाप हुआ था, उसी को मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करता हूँ, ध्यान से सुनिए। एक समय जब ब्रह्मांड के विविध लोकों में विचरण करते हुए नारद मुनि अपने पिता ब्रह्मा जी के पास पहुँचे तो उनके मन में एक जिज्ञासा थी। उन्होंने अपने पिताश्री को प्रणाम किया और पूछा, हे पिताश्री, मैंने सुना है कि कार्तिक मास में एक अत्यंत पवित्र Ekadashi आती है जिसका नाम है उत्थान एकादशी। ये Ekadashi विशेष है, ये तो मैं जानता हूँ, लेकिन इसके संपूर्ण महात्म्य से मैं अनजान हूँ। कृपया मेरी जिज्ञासा को शांत करते हुए मुझे इस Ekadashi का संपूर्ण ज्ञान प्रदान करें। नारद मुनि की जिज्ञासा सुनकर ब्रह्मा जी ने कहा, हे पुत्र, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली उत्थान एकादशी के पालन से मिलने वाला पुण्य फल सहस्त्र अश्वमेघ यज्ञ या सौ राजसूय यज्ञों से अर्जित पुण्य फल से भी कई गुना अधिक है। जो भी व्यक्ति निश्चय पूर्वक उत्थान एकादशी का पालन करता है उसके सौ जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। इतना ही नहीं, जो भगवान श्री हरि का कीर्तन करते हुए रात्रि में जागरण करता है उसकी भूत, वर्तमान और भविष्य की पीढ़ियां भी वैकुंठ को प्राप्त करती हैं। जो व्यक्ति इस दिन दान देता है, गाय की सेवा करता है, भगवान श्री हरि के गुणों का वर्णन करती हुई कथा सुनता है या सुनाता है, शास्त्रों का अध्ययन करता है, उसे सौ गाय देने का पुण्य फल प्राप्त होता है। इस दिन तुलसी देवी के समक्ष बैठकर व्यक्ति को भगवान श्री कृष्ण के पवित्र नामों का जप करना चाहिए। हमारे शास्त्रों में ये भी बताया गया है कि जिनके पूर्वजों ने भयंकर पाप कर्म किए हैं और इस समय नर्क की यातना भुगत रहे हैं, उनका भी उद्धार इस Ekadashi के पालन से हो सकता है। जो व्यक्ति इस दिन भगवान हरि को कदम्ब का पुष्प अर्पित करता है उसे यमलोक का दर्शन नहीं करना पड़ता। जो व्यक्ति उन्हें गुलाब पुष्प अर्पित करता है उसे मुक्ति प्राप्त हो जाती है। जो अशोक वृक्ष का फल अर्पित करता है उसे कष्टों से मुक्ति मिलती है। जो चंपक पुष्पों से भगवान की पूजा करता है उसे दोबारा भौतिक जगत में नहीं आना पड़ता। और जो लाल वर्ण के सहस्त्र दलीय कमल पुष्पों से भगवान जगन्नाथ जी की आराधना करता है उसे भगवान का श्वेत द्वीप प्राप्त होता है। और इसीलिए अगर आप अपने घर पर भगवान जगन्नाथ जी को आमंत्रित करना चाहते हैं तो अभी जाइए हमारी वेबसाइट नीलाचल डॉट कॉम पर, जहां भक्तों द्वारा हार्ड बाउंड वाटरप्रूफ मटेरियल से उन्हें बनाया गया है और वे आपके घर आने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, जिनके आगमन से आपके घर में लक्ष्मी देवी संपूर्ण सुख समृद्धि और शांति के साथ विराजमान रहेंगी। याद रहे, नीलाचल डॉट कॉम। जो व्यक्ति इस Ekadashi के दिन मध्याह्न में एक समय भोजन लेता है उसके पूर्व जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं। जो व्यक्ति संध्या के समय भोजन लेता है उसके पिछले दो जन्मों के पाप कर्म नष्ट होते हैं। लेकिन जो व्यक्ति इस दिन संपूर्ण उपवास का पालन करता है उसके पिछले सात जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण ने उत्थान एकादशी कथा का समापन किया और युधिष्ठिर महाराज ने आने वाली उत्थान एकादशी व्रत का पालन करने का संकल्प लिया। और एक रहस्य की बात बताऊं, अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चलिए जल्दी से कर लीजिए और नीचे बेल आइकन भी है, उसे भी दबाना मत भूलिएगा।
जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने चैनल पर वैदिक शास्त्रों से प्रमाण और श्लोकों के साथ हर Ekadashi कथा आप तक पहुंचाते हैं। इस चैनल पर आपको वैदिक संस्कृति से जुड़े हुए तथ्य और प्रमाणभूत कथाएं भी सरलता से उपलब्ध कराई जा रही है। हमारे इस प्रयास में अगर आप हमारी टीम का उत्साह बढ़ाना चाहते हैं और हमारी सहायता करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर अपना आर्थिक योगदान भेज सकते हैं। तो चलिए श्रीमती राधा रानी के प्रिय मास कार्तिक में श्री हरि की प्रिय रमा Ekadashi का भक्ति भाव और श्रद्धा पूर्वक पालन करते हैं और हमारे आध्यात्मिक जीवन में अग्रसर होते हैं। हरे कृष्णा।